दर्शकों, हर हर महादेव, आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि 13 मार्च को तृतीया तिथि है। फाल्गुन माह के इस बुधवार पर यदि आप देवादिदेव महादेव को प्रसन्न करना चाहते हैं, अपने मन की कामना को पूर्ण करना चाहते हैं, तो इस छोटे से उपाय को आप अवश्य ही करें। पूजनीय Pandit pradeep ji mishra ने अपने शिव महापुराण कथा में विशेष रूप से इस उपाय का वर्णन किया है। यदि सच्चे मन से और पूर्ण विश्वास के साथ आप इस छोटे से उपाय को करते हैं तो महादेव आपकी कामना को अवश्य ही पूर्ण करते हैं। शिव महापुराण में पूजनीय पंडित जी बताते हैं कि यदि आप जातक यदि सच्चे मन से और पूर्ण विश्वास के साथ महादेव के समक्ष इस छोटे से उपाय को कर लेगा तो महादेव उसके जीवन के सभी कष्टों को हर लेंगे और माँ पार्वती स्वयं ही माँ लक्ष्मी स्वरूप उस व्यक्ति के घर में विराजमान होंगी। यदि माँ लक्ष्मी को आप अपने घर में स्थायी रूप से विराजमान करना चाहते हैं, अपने मन की कामना को पूर्ण करना चाहते हैं, तो आज के इस वीडियो को आप पूर्ण रूप से ध्यानपूर्वक सुनिएगा और देखिएगा। आज के इस वीडियो में हम आपको वह अचूक से उपाय के बारे में जानकारी देंगे, लेकिन उससे यदि आप पहले हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आवाज़ को सुन रहे हैं, तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि हमारा जब भी कोई नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगा। चलिए अब बात कर लेते हैं उस उपाय के बारे में। पूजनीय Pandit pradeep ji mishra अपनी शिव महापुराण कथा में सात तिथियों का वर्णन करते हैं। उसी प्रकार से बुधवार के दिन श्री गणेश के दिन को समर्पित माना जाता है, शिव परिवार को समर्पित माना जाता है। और आप सभी जानते हैं शिव पुत्र श्री गणेश विघ्नहर्ता, कष्टहर्ता, विनायक माने जाते हैं। तो यदि आपके जीवन में भी कष्ट है, दुख है, तकलीफ है और आपके अनेकों प्रयास के बाद भी वह समाप्त नहीं हो रही है, तो ऐसी परिस्थिति में इस उपाय को करना ना भूलें। चलिए अब बात करते हैं किस प्रकार से उस उपाय को करना है। इस उपाय को करने के लिए आपको क्या करना होगा, हरी वाली सात दुर्वा लेनी होगी। जी हाँ, सात दुर्वा आपको ले लेनी है। इसे कच्चे सूत से आपको बांध लेना है। जी हाँ, कच्चा सूत जो आप पूजा में प्रयोग करते हैं वही कच्चे सूत से आपको बांध लेना है और पांच गुलाब के फूल ले लेने हैं। अब क्या करना है, एक गुलाब का फूल अर्पित कर यह सात दुर्वा आपको शिवलिंग पर अर्पित कर देना है और अपने मन की कामना को कह देना है। पांच स्थानों पर जो लाल पुष्प है वह अर्पित करें।
गणेश जी के स्थान पर, कार्तिकेय जी के स्थान पर, माता पार्वती के स्थान पर, अशोक सुंदरी के स्थान पर और पांचवा जो फूल है वह शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। इस प्रकार से उपाय को करें, कामना पूर्ण होगी। हर हर महादेव।